हेलो पढ़ाई के मित्रों, visual art and G K tutorial पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम देखेंगे पहाड़ी चित्रकला और ये सारे प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण हैं क्योंकि पिछले वर्षों की कला परीक्षा में ये पूछे जा चुके हैं। यह है इसका भाग एक। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे कहना चाहूँगी कि अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे जो भी वीडियो मैं अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल पाए। और हाँ, लाइक शेयर भी ज़रूर करते रहें। चलिए देखते हैं पहाड़ी चित्रकला के महत्वपूर्ण प्रश्न भाग एक। पहला प्रश्न है, इनमें से पहाड़ी स्कूल के मुख्य केंद्र कौन-कौन से हैं? कोटा, किशनगढ़, बूंदी, बसोली, गुलेर, कांगड़ा, बीजापुर, गोलकुंडा, नाथद्वारा, उदयपुर, जोधपुर, बीकानेर। तो दोस्तों इसमें है option number B, Basohli, Guler, Kangra. ये तीनों ही केंद्र पहाड़ी चित्रकला के थे। अगला प्रश्न है नंबर दो, पहाड़ी स्कूल का चित्र राधा की प्रतीक्षा करते कृष्ण किस पुस्तक से प्रेरित है? A Ramayan, B Geet Govind, C Ayyar Danish, C Mahabharat. तो दोस्तों इसका आंसर है option number B Geet Govind. पहाड़ी स्कूल का चित्र है ये राधा की प्रतीक्षा करते कृष्ण, ये गीत गोविंद से लिया गया है, उस पुस्तक से प्रेरित होकर ये चित्र बनाया गया है। अगला प्रश्न है नंबर तीन, पंजाब, गढ़वाल और जम्मू के हिमालय तलहटी में इनमें कौन से स्कूल बनाया गया था? इनमें से कौन सा स्कूल था? कोटा था या पहाड़ी था या जयपुर था या मुगल था? दोस्तों इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी पहाड़ी स्कूल। पंजाब, गढ़वाल और जम्मू के हिमालयी तलहटी में पहाड़ी स्कूल था। अगला नंबर चार, किस राजा के संरक्षण में पहाड़ी लघु चित्रशैली की कांगड़ा उपशैली अपने चरमोत्कर्ष पर पहुंची? राजा गोवर्धन चंद्र, राजा संसार चंद्र, राजा दलीप सिंह या राजा जयकीर्ति? तो दोस्तों इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी राजा संसार चंद्र। कांगड़ा उपशैली जो थी ये थी पहाड़ी लघु चित्रों की उपशैली। याद रखिए पहाड़ी शैली की उपशैली है कांगड़ा शैली और इसके राजा थे संसार चंद्र। इसके समय ये स्वर्ण काल पर थी, ऑप्शन बी।
अगला प्रश्न है नंबर पाँच, कुल्लू शैली के प्रसिद्ध चित्रकार कौन थे? सजनू भगवान, परखू सजनू, भगवान फत्तू, ईश्वर मानकू। तो दोस्तों इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए सजनू भगवान। ये दोनों ही कुल्लू शैली के प्रसिद्ध चित्रकार थे। ऑप्शन नंबर ए सजनू भगवान, ये दोनों कुल्लू शैली के चित्रकार थे। अगला प्रश्न नंबर छः, कुल्लू स्कूल का सबसे पुराना नाम क्या है? कुलंतपीठ, मेवाड़, बीकानेर, जयपुर। तो दोस्तों इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए कुलंतपीठ। कुल्लू शैली को, कुल्लू स्कूल को पहले कुलंतपीठ कहा जाता था। अगला प्रश्न है नंबर सात, डॉक्टर आनंद कुमार स्वामी ने पहाड़ी चित्रों को कितने भागों में बांटा था? दो में, चार में, तीन में या पाँच में? दोस्तों इसका आंसर है दो भागों में, ऑप्शन ए दो भागों में बांटा गया था डॉक्टर आनंद कुमार स्वामी द्वारा पहाड़ी चित्रों को। और ये थे कांगड़ा और डोगरा, ये दो शैलियाँ उन्होंने बताई थी। अगला प्रश्न है नंबर आठ, कौन से स्कूल की विशेषता देवताओं और देवियों का चित्र है? बूंदी, पहाड़ी, राजस्थानी, मुगल। दोस्तों इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी पहाड़ी। पहाड़ी चित्रों में देवी और देवताओं को बनाया गया था। अगला प्रश्न है नंबर नौ, सोन किरवा यानी कि कीट पतंग किस लघु चित्र शैली में प्रयुक्त होता था? कांगड़ा, बसोली, मुगल या किशनगढ़? तो दोस्तों इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी बसोली शैली में। बसोली शैली में चित्रों को बनाने के लिए सोन किरवा यानी कि जिसे कीट पतंग कहा जाता था उसका इस्तेमाल किया जाता था। ऑप्शन बी बसोली शैली। कई बार ये आ जाता है प्रश्न कि पहाड़ी की किस उपशैली में, ये पूछा जाता है पहाड़ी की किस उपशैली में सोन किरवा या कीट पतंग उपयोग में लाया जाता था, तो उसका आंसर है बसोली शैली। अगला है नंबर दस, रस मंजरी के रचनाकार कौन है? शिवदत्त, भानुदत्त, गोविंदराम या जयदेव? तो दोस्तों इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी भानुदत्त। भानुदत्त ने रस मंजरी की रचना की थी। यहाँ पर दोस्तों आपको कहना चाहूँगी मैं कि मैंने भारतीय रचनाकार और उनकी रचनाएं इस पर दो वीडियो बनाए हैं, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो वो वीडियो आप ज़रूर देखें, उसमें काफ़ी सारे कलाकार एक साथ आ जाएंगे, रचनाकार एक साथ आ जाएंगे और उन्होंने कौन-कौन सी पुस्तकें लिखी हैं उनके नाम भी हैं। अगला है नंबर ग्यारह, बसोली शैली के चित्रित ग्रंथ गीत गोविंद के चित्रकार कौन थे? मानकू, फत्तू, मनोहर, निसारदीन। तो दोस्तों इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए, मानकू। मानकू ने गीत गोविंद के चित्र बनाए थे और ये गीत गोविंद है बसोली शैली में। याद रखिए बसोली शैली का ग्रंथ है गीत गोविंद और उसके चित्रकार है मानकू। अगला है नंबर बारह। यहाँ पर आपको सम्मिलित करना है सूची एक से सूची दो। एक तरफ है रचनाएं, एक तरफ है रचनाकार। रसराज, रसमंजरी, तिलक मंजरी, रसिक प्रिया, केशवदास, धनपाल, भानुदत्त, मतीराम। तो दो तो दोस्तों यहाँ पर रसराज जो लिखा था वो लिखा था मतीराम ने। रसराज की रचना की थी मतीराम ने। दूसरा है रसमंजरी। रसमंजरी को लिखा था भानुदत्त ने। तिलक मंजरी, तिलक मंजरी को लिखा था धनपाल ने। और रसिक प्रिया, रसिक प्रिया को लिखा था केशवदास ने। याद रखिए रसराज, मतीराम, रसमंजरी, भानुदत्त, तिलक मंजरी, धनपाल, रसिक प्रिया, केशवदास। अगला प्रश्न है नंबर तेरह, चित्रकार नैनसुख और माणक किस परंपरागत चित्रशैली से संबंधित थे? गुलेर, बसोली, चंबा या पहाड़ी? तो दोस्तों इसका आंसर है Guler, option number A. Nainsukh और माणक गुलेर शैली के चित्रकार थे। अगला नंबर फोर्टीन, रामायण पर आधारित चौदह चित्र राजा दिलीप सिंह कालीन किस शैली में बनाए गए? गुलेर, चंबा, बसोली या मुगल? तो दोस्तों इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए, गुलेर शैली। रामायण पर आधारित जो चौदह चित्र बने थे राजा दिलीप सिंह के समय, वो बने थे गुलेर शैली में। कई बार ये पूछ सकते हैं कि राजा दिलीप सिंह किस शैली के समय शासक थे, क्या किस शैली के संरक्षक थे, तो उसका आंसर हो जाएगा गुलेर शैली। अगला है नंबर पंद्रह, पुस्तक बसोली पेंटिंग किसने लिखी? मोतीचंद्र, एम एस रंधावा, मनोहर कौल या ए के कुमार स्वामी? दोस्तों इसका आंसर है डॉक्टर एम एस रंधावा। इन्होंने लिखी थी बसोली पेंटिंग पुस्तक, डॉक्टर एम एस रंधावा।
अगला है नंबर सोलह, हिमालयन आर्ट पुस्तक किसने लिखी? Manohar Kaul, J C French, W G Archer या ओ सी गांगुली। डॉक्टर तो इसका आंसर दोस्तों option number B, J C French. Himalayan art लिखी थी जेसी फ्रेंच ने। अगला है नंबर सत्रह, राजा कृपाल पाल, जिनका समय था 1678 से 1731 के पहाड़ी चित्रों के संरक्षक थे। कौन से स्कूल, पहाड़ी स्कूल के संरक्षक थे ये पूछा गया है राजा कृपाल पाल। ऑप्शन है बसोली, पूंछ, गुलेर या कोई नहीं। तो दोस्तों इसका आंसर है ऑप्शन ए, बसोली शैली। राजा कृपाल पाल थे बसोली शैली के राजा।